बापु कुटी मदे आले नंतर एक आत्मिक समधाने में ताने एक उर्जाई में आड़े विशेष्था स्वातन्त्रयाच्चा अम्रुत मोच्चा आमें साजरा करतो है तेसा अनुगो आमें घ्यूँ शकतो है ते बापुन चे मुल बापुन नी जाप्रकारे या देशा मधे स्वातन्त्र समराला एक वेगली दिशादिली अहिंसेच्या माध्यमातन संपूर्ण सामान्य जनानना बापुन नी स्वातन्त्र इदशी जोडून गेतला अनुगो आज दिवस आपलेला पाहला मेतो है अनुगो आज विशेशता बापुन नी जो संदेश दिला दरित्र नाराणाचा सेवेचा आज तेश कारिय अधरनिय मोधी जी गरीप कल्ल्यानाचा अजेंड्याचा माध्यमातन चालूता है तीन कोटी लोकानना घर, अडिस कोटी लोकानना तेडिकानी विद्विद्या सोई पाच कोटी लोकान परेंता गयास सिलेंडर, सहा कोटी घरान परेंता लोड बापुन चे शपन होता कि या देशातला शेवट्चा मनुस जो आहे अंतिम पंक्ती मदला त्याचा उदेश आला पाई जे हाज परेंतने या डिकानी होतो है मला विश्वास है कि या स्वातंत्र्याचा अमरूत मोचचवाचा निमित्यानी आमी या ठिकानी उन्ट संकल्प पद्द होतो है कि जो परेंत मानवी चहरास्तेला समावेशी विकास जो जे धेय माननीय पंतप्रधाननी माणडला है ये जो परिंत आपन साध्य करत ने तो परिंत अविरत आपन परिश्रम घेत रहू आणि स्वातंत्राचा अम्रूत मोच्छावचा निमित्य ने आपनी राष्ट्र भक्ति आपन जागुरूट आपनाज मौन घेरून बापु कुटी मदे बसला होता थोड़ा वे काय नक्ति वाटनाई हो अचै कि ये क्रुगी अनुभूती है काराण जया ठीकानी प्रत्यक्ष मात्मा गांधी रहलेयाद बापू रहलेयाद त्या ठीकानी गेलेयान अंतर बलास वट्टे की शब्द स्थत्र कर्लास प्रत्यक्ष अनुभू झाल टनुभू झाल रहलेया थाइंग जिता भीकानी ठीकानी रहलेयाद बलास प्रत्यक्ष मात्मा चैचै का लेता वाटनाई हो उगेता गया लाटनाई प्राण येरूपू वेड़ू हो वगे झाल झाल